हेलो एब्रीवन, let us pick up from where left new plants from part of plant अब पढ़ेंगे हम new plants के होते हैं वो part of plant से निकलते हैं अभी तक हमने क्या पढ़ा था कि plants कहां से ग्रो हो रहे हैं? सीट से अब हम पढ़ेंगे कि plants part से भी ग्रो हो रहे हैं plant के जैसे stem cutting स्टेम क्या होती है? उपर का तना plant का उसको कट करके एक new plant ग्रो हो रहा है जैसे stem कट करा ना उसके उपर दूसरे plant का stem, new plant का stem हमने fix कर दिया उससे क्या हो एक new flower आया? plants such as rose and sugarcane are grown from stem कौन-कौन से रोज और sugarcane कैसे ग्रो होते हैं? stem से grow हो जाते हैं stem cutting से many fruits, fruits भी होते हैं कौन-कौन से mango and grapes are produced through stem cutting mango और grapes भी कैसे produce हो जाते हैं stem cut करकर runners, plants like strawberry, grass grown from runners runners होते हैं asexual reproduction मतलब अभी आप इतना समझे है कि जैसे एक है मैंने plant grow करा strawberry का यह strawberry का plant है ठीक है यह स्वाइल पे है जो इसकी roots है और जो upper layer की soil है ना उन दोनों के बीच की जो यह stem है इसे बोलते हैं runner इसे क्या बोलते हैं runners यह क्या produce करती है? bird produce करती है bird means bird produce करती है bird मतलब क्या आता है? कली कली को produce करती है इस bird को अगर हम दूसरी soil में grow करेंगे तो एक new plant हमारा grow हो जाएगा तो उसे हम बोलते है runners समझाए आपको runners potato and ginger grown from underground stem अब आपको पता होगा जो potato है और ginger है वो underground stem से grow होती है अनकी stem underground निकलती है रूट्स अब देखेंगे रूट्स से यहां पर इसके स्पोर्स है अगर यह स्पोर्स गिर जाए नीचे तो अगर यह स्पोर्स गिर जाए तो उससे न्यू प्लांट आ जाएगा वह कौन सा है ब्रायो पाइलम अल्गी फंगाई एंड मॉसस दो नोट है फ्लार तो वह सीट को प्रोड्यूस नहीं कर सकते संद्वी स्पोर्स वुपन्त फोर्स इंसद्ट फट करते है स्पोर्स फंगाए मैं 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 included इस तो इस पे बहुत चोटे चोटे ना इसके स्पोर्स हैं क्लियर हो रहा है आपको और इनके स्पोर्स से एक न्यू फर्न ग्रो हो जाएगा और क्रॉप क्रॉप और वेजिटेबल के बारे मिं हम पढ़ाइगी ग्रोप्स क्या होता है प्लांस तरो देखो जो ब्लांस होते हैंक अगड की उप्लांस इभ thing्रो भիड स्पेस पर बहृत बर्य एरिया में उसको मैं आप जैसीर वीट है यह बहुत बड़ में ग्रो हो रहा वीट इसमय में एते सेंवसा जतों है ना मेज च लिएंच जतो है तो यह यह कंने में का आज कलेंगा कृूप। उसी का बोलेग के डियारी को आपको सो िध्रीफरेंट क्रोप्स इंध fortune सीजन एप जो कॉप्स है जो फार्मराहे वह अलग소 रगसे में ग्रो करता जैसे crop like wheat and gram grown from November, जो wheat का है उसे grow कब करता है वो November to April, मतरश हमें नमेंबर में ग्रोप करता है, अपरेल में क्या करता है, इसको काटता है, ठीक है, तो इसे हम वहां भालते है, राबी क्रॉप, इन्हें क्या बोलते हैं, राबी क्रॉप, राबी क्रॉप राबी क्रॉप होती है राबी क्रॉप्स कौन सी हुई हमारी विंटर क्रॉप्स ठीक है क्यों हुए विंटर क्रॉप्स क्योंकि नवेंबर में उगती है नवेंबर में उगाया जाता है नवेंबर ठंड का सीजन होता है ठंड होती है न उसमें तो हमारी विंटर क्रॉप होगी ठीक है अब खारीफ क करूप करोप निरे घया करた जही도 कर दोटी है जो जून में पहलती है जोन थालज जाती है अप्टूबर में कार्टी जाती है तो सेлек èm समर क्रॉप इसको खारीप कया बोलेंगे समर क्रॉप जिसे राइ reviewers मेज जूआर ए भाज्रा डाय सब कब बहते हैं इन जून में क्यों होता है क्योंकि इन सब क्रॉप्स को सबसे ज्यादा क्या चाहिए वाटर जाहिए ठीक है तो बारिश रेनी सीजन आ जाते ने इस टाइम पीरिट पर तो यह क्रॉप अच्छे से ग्रो हो जाती है अब आपको क्रॉप सीजन पता चली वेजटेबल लाइक कैब बेज आ है कॉली फ्लार रेडिश वह कहां पर कब ग्रो होती है विंटर सीजन में एंड वेजटेबल लाइक बिंजल पंकिन यह कब ग्रो हो रहे है हमारे समर सीजन में तो आपको इन दोनों का पता चला सीजन अभी हमने क्रॉप्स का पड़ा था कि विंटर में कौन से हो मません वेजटेबल में में वींटोर में कौन सी वेजटेबल ग्रोती और समर में वीज़ War變yn वह जो ग्रोंट है उनका थीडिफरेंट क्लाइमीट होता है जैसे गेशे में राइज् Corps होते हैं उसमें बहुत सारा पाना अगयि parting की बात करें तो ब्रें का इतना पानी नहीं च judoo सबसे ज़्याद हैं वह उनको अलग-arm Vaccine benefits जो इसमें सपार grow सब्क्राइबClaries जिसमें उनके सबारी जोड़ एरे करычно पैर बता लिसे जाद में पालत दो टेमां हो सब्सक्राइब इसमें उनको और परम किखा नियुक्त कि वहां पर क्या आती है ज्यादा रेन आती है बारिश आती है तो इसलिए चादतर राइस जूट कहां पर ग्रोन होते है वेस्ट प्रेंगाल में on the other hand wheat is grown in sandy wheat कहां पर ग्रोन होती है sandy place पे उसे ज्यादा water की ज़रूरत नहीं होती and irrigated soil फिर वहां पर होती है पंजाब एंड उत्तर परदेश में clear हुई आपको बात अब ज्वार एंड बाज्रा are grown in sandy soil like that ज्वार और बाज्रा को ज्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं होती है sandy soil में हो जाते हैं तो वह कहां पर ग्रोन हो रहे हैं राजिस्थान में black soil of central and western India is good for cotton black soil जो है central इंडिया और western इंडिया की वह किसके लिए good है cotton के लिए टी प्लांट कहां पर होते हैं उन्हें क्या चाहिए तो moist soil चाहिए होती है moisture वाले soil चाहिए होती है tree plantation are in hilly place वह कहां पर होते हैं hilly place में जहां mountains वगए रहा हूं slope of hilly area and coconut trees crown properly on a coastal area अब आपको पता चला कि अलग अलग plants अलग अलग जो हमारे crops हैं वो कहां पर क्यों grow होते हैं पंजाब में क्यों वीड ग्रोट होती है West Bengal में क्यों राइस ग्रोट है राजिस्थान में क्यों जोहार बाजरा ग्रोट है अब आपको clear हुआ सब कुछ अब how to protect the crop अब हमने crops को क्या किया उगा लिया ठीक है ना अब हम इनको क्या करेंगे हम इन्हें protect कैसे करेंगे प्रोटेक्ट भी तो करना है इन्हें so we need to protect our crop against grazing animals हमें प्रोटेक्ट किसे करना है आइनिमल से जो उसे खा जाते हैं like cow, buffalo and goat हमें इनसे प्रोटेक्ट करना है Pests such as locust, grasshopper and caterpillar attack crops यह क्या करते हैं हमारी crops को attack करते हैं तो हमें इनसे भी बचाना पड़ता है Protect the crop from being eating and spoiled by rats, mice, squirrel and other birds Protect हमें birds से भी करना पड़ता है, rats से भी करना पड़ता है ताकि वो हमारी जो crop है उसको eat ना कर ले, उससे spoil ना कर दे, उसे खराब ना कर दे Crop rotation also help to increase the production Crop rotation करना चाहिए उससे क्याता है, हमारी जो production है, उसमें क्या होती है, increase होती है Crop rotation help करता है, increase करने में production को The deceased plant should be removed, अब जब हमने crop लगाया, उसके बिल्कुल पास में कोई grass उख जाते हैं, उसमें plants उख जाते हैं, उनको भी हमें क्या करना चाहिए, remove करना चाहिए क्योंकि जब हम crop लगाएंगे, जो उसका nutrition होगा, वो ये grass भी लेगा, तो इससे वो उसकी growth अच्छे से नहीं होगी, तो हमें इसे grass को भी क्या करना चाहिए, remove कर देना चाहिए Protect the crop against diseases, disease से भी उन्हें बचाना है, harmful insects से भी बचाना है, crop sprayed फिर हमें सबसे बचाने के लिए हमें एक spray करना चाहिए, crop पर, insecticides and pesticides such as DDT, इसको हमें spray करना चाहिए, अपने crops पर, ताकि वो disease से बची रहे, और harmful insects से बची रहे Last topic is, how to store seed and grains, देखो, पहले हमने crop उगाए, फिर हमने उनको protect किया, फिर हमने क्या किया, उनको काट दिया तो अब हम क्या करेंगे, उन्हें store करके रखेंगे ना खहीना कही तो, वरना वो तो खराब हो जाएंगे, तो कैसे करेंगे, after harvesting the crop seed and grain, they need to proper storage, उन्हें क्या चाहिए, एक storage चाहिए, proper, otherwise moisture or dampness spoil them, वरना क्या होगा, अगर हम अपने crops को store नहीं करेंगे, तो वो spoil हो जाएगी, मॉल, sports, क्या करेंगे, eat कर लेंगे, तो हमारे को तो कोई फायदा नहीं होगा, harvesting का, तो इसने हमें store करना जरूरी है, seeds को, अब seeds को store कैसे करेंगे, like हम jude bag में रखेंगे, या ऐसे रूम में रखेंगे, जो dry हो, बिलकुल सुखा रूम हो, बिलकुल भी water ना हो, जिससे हमार सीड है, वो damage ना हो, ठीक है, plant like other living things, need love and care, जैसे plant, जैसे other living things है ना, जैसे हम सब है, हमको love and care चाहिए, है ना, ऐसे plants को भी चाहिए, कि plants भी क्या है, living things ही तो है, they grow well, well under favorable condition, good crops at the wealth of our country, और जब अच्छे crops उगेंगे, तो वो हमारी country को भी wealth देंगे, so your chapter is completed, thank you.